वो एक लाइन सुनी हो गया आपने कि शुरू जो है वो मजबूरी में किया था लेकिन बाद में मज़ा आने लगा कुछ ऐसा ही मेरे साथ हुआ जब मैं इस एनिमे सीरीज को देखने बैठा था था बट मेरा इसके अंदर भी परीत हुआ मतलब कि मैंने शुरू तो मज़े में किया था बट बाहत में इसे खतम करना मेरी मजबूरी हो गई थी नमश्कार दोस्तों इस वीडियो में बात करने वालों Great Pretender एनिमे सीरीज के बारे में टोटल इसके अंदर 23 एपिसोड है इस सीरीज के शुरुआत में मैंने लगबग 16 से 17 एपिसोड देख ले थे लेकिन बाद के जो मैंने इसको देखने के बाद जो लास्ट के कुछ एपिसोड बच गये थे वो मैंने नहीं देखे थे तो उनको देखना एक तरीके से सरदर्दी होगी थी या मतलब वो जहला नहीं जा रहा तो मुझसे इस सीरीज के अदर कुछ अची बातें और ज्जाधा तर पूरी बाते हैं तो चलिए इसके बारे में बात कर लेता है प्रस्ट अ ब से इसक efficient होती है कुछ लोगों की यानि कौन आर्टिस्ट होते हैं लौरेंट एक समझे से एक लीडर है इस टीम के अंदर यही सारी की सारी प्लाइनिंग यहीं करते हैं। दूसरे नंबर पे आता है अदा मामे यही है नव इस इंसान के बारे में क्या कौँँ एक तरीके से समझ्ज़ाई रही है। इसको कोई serious नहीं लेता मतलब यह को भी बात करता है इसको बस आहाँ यह कए के टाल देते हैं बिचारे को बहुत दुक होता है यह इस बात से एक लड़की है आभी जो बहुत कम बोलती है इवन इतना कम बोलती है अगर आप पूरी सीरीज देखोगे तो आप ये गिन सकते हो कि इसने कितनी बार बात की और चौते नमबर पर आती है सिंथिया नाम की एक लड़की मैं इसे इतना अट्रेक्टिव एनिमे करेक्टर तो नहीं कहूंगा मतलब कि हाँ ठीक था तुम मान हचते हो इसे तो इस पूरी सीरीज के अंदर ये डिफरन दिफरन टैप के लोगों को ठचते हैं और फिर एक उसको ये लूट तो लिखाई गई हं और ये सेरीज के मझे एक अच्छी बात यह लगी इसमें साती जो चारों जो क्रेक्टर हैं लोरेंट, एदमा में, एबी, सिंथिया, इनकी बैक स्टोरी भी दिखाए गई है, मतलब इनके साथ ऐसा क्या हुआ था कि ये इस काम में आ गए, ये चो ठक बन गए, इनके साथ-साथ ये स्टोरी चलती है, और काफी अच्छा लगा कि ये सब चीज लाइव एक्शन मुवी के अंदर पॉसीबल नहीं होती, वो चीज़े अनिमे मुवी में पॉसीबल हो सकती है, इवन उससे ज़्यादा फ्रीडम मिल जाती है, उसको अच्छे से रिप्रेजेंट करने के लिए, यार कुछ ऐसे सीम, ऐसे सस्पेंस डालने चाहिए, कि जिसस इसे देखकर हम हैरान हो जाएं, या फिर मैं कहूं कि इसे और ज़्यादा मुझादार भी बनाया जा सकता है, क्योंकि या एनिमे मुवी है, इसके अंदर कुछ भी पॉसीबल है, यार ऐसी चीज़ें इसके अंदर पॉसीबल हो सकते हैं, जो मैंने कहा ना कि लाइव करना पड़ जाता है, उस लेवल तक पहुंचने पहुंचने में, और ये काफी जादा बोरिं होता है, काफी जादा पेशन्स रखने पड़ते हैं, अब पेशन्स भी रखें, अगर उसके अंदर सस्पेंस बना रहें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, जो चोरी जो इसके अं आइंट्रस नहीं आ पाता, लेकिन जहां पर आप उसके अंदर सस्पेंस बना पाते हो, और ऐसा सस्पेंस बना पाते हैं, ऐसी स्टॉरी उत तुम इसके लास्ट के कुछ 5 य अच्छे एपिसोड यी देख लो ना वो काफी जाधा अच्छे उनी के बल पर मैं कह सकता हूं कि यह एनिमे सीरीज के अंदर लास्ट का मैं इसको जहल पाया था अगर यह last के episode तुम देख लो ना बस बहुत हुआ तुम इस पूरी कहानी को समझ जाओगे इस पूरी anime को समझ जाओगे क्योंकि last के कुछ episode में back जो first में वो कैसे मिले थे सारी चीज़ें वो last में दिखाते हैं मतलब एक तरीके से समझ लो कि मिल मिलाव दिखाया जाता लास्ट के अनर अब मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि यह anime बहुत ज्यादा बुरा है लेकिन हां काफी हों का पसंद आ भी सकता है बट जिन्होंने बहुत अच्छा anime देख रहा हूं वहां पर बहुत ज्यादा अच्छी anime सीरीज में देख रहा हूं तो अगर उसका comparison में हो जाता है आपके दिमाग में उस चीज का असर पड़ जाता है कि आप बहुत अच्छा देखते हों फिर एकदम से ऐसी चीजों को देखना शुरू करते हो जहां पर आपको इंटरस्ट नहीं बना था सच मानों यार मैंने से बहुत टाइम पहले देखना शुरू किया था लेकिन इसके 16-17 एपिसोड देखने के बाद जो लास्ट के कुछ एपिसोड बच गे थे उसको देखने के हिम्मत इसलिए नहीं जुटा पाया क्योंकि आर वही चीज सेम टू सेम चली आ रही है चली आ रही है उसके अंदर की स्टोरी भी दिखाई जा सकते थी और फिर भी मुझे लगता है कि उतना इंटर्स फिर भी नहीं बन पाता काफी ज्यादा डिसपॉइंट हुआ मैं इस चीज को लेकर क्यार कि एनिमे से मैं बहुत ज़्यादा उमीदें लगाता हूं कि हाँ अगर हम ऐसी चीज देख रह हुआ है तो अगर आप लोग काफी जादा टाइम से ऐसी एनिमे देखते आ रहे हैं जिसके अंदर लव है महबत है और आप ऐसी देखकर कुछ अपना चेंज करें अपना मतलब एक तरीके से चेंज करना चाहते हो अपना जोनर चेंज करना चाहते हो और आप सोच रहों कि आप लोगों को बहुत जादा अलग एक्शन ड्रामा या फिर मिस्ट्री मिस्ट्री तो इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है वह आपको देखने को मिलेगा ऐसा कुछ निया बट जाते-जाते तो यह जरूर कहूं कि इसके लास्ट का जो एपिसोड है वह मैंने सोचा नहीं कि आप लोगों कैसी लगी अगर नहीं देखी है तो रिव्यू आपने ध्यान से सुनई होगा अगर नहीं सुना तो फिर से देखो यार साध आप लोगों को समझ में आजए और फिर भी नहीं मांते हो तो वेल ले ओ तो बेशक जाका देख सकते हो तो खैर बस आज के लिए इतना है तरह वीडियो में थैंक्स वोचिंग इस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जाहिन